जी बहुत शुक्रिया, धन्यवाद कार्यक्रम में जुड़ने के लिए। मैं आपसे समझना चाहता हूं कि अखिलेश यादव इन दिनों पूर्वांचल के दौरे पर हैं। ओम प्रकाश राजभर का आपने स्टेटमेंट में भी सुना, उनके दरवाजे हमेशा हर वक्त 24 घंटा सबके लिए खुले हैं। कांग्रेस भी कह रही है कि अगर ज़रूरत पड़ी तो हम मतलब अलायंस पर विचार कर सकते हैं। बीजेपी का कहना अगर हमारे नेता और नीति मान लो तो आ जाओ, कोई प्रॉब्लम थोड़ी है।
देखिए, राजभर की पार्टी छोटी है और उनको अपनी पार्टी चलानी है तो पार्टी तो सत्ता के साथ ही चल पाएगी। विपक्ष की पार्टियां जो छोटी हैं उनका ज़्यादा लंबा सर्वाइवल नहीं है।
हम्म।
तो ओम प्रकाश राजभर तो जानते हैं कि भाई अगर सत्ता के आसपास नहीं रहेंगे तो कैसे चलेगी पार्टी। और देर सबेर उनका बीजेपी में आना भी चाहिए उनको। अभी चार साल की UTTAR PRADESH में सरकार है। आपने देखा होगा कि जब वो राष्ट्रपति के भोज में चुनाव था तो गए थे रात में, तब से वो इंतजार कर रहे हैं, समर्थन देते आ रहे हैं।
हम्म।
अब वो कह रहे हैं कि जिलों का नाम बदल दिया जाए, गाजीपुर का और बहराइच का, तो जो तुमको हो पसंद वही बात कहेंगे। भाई बीजेपी का हिंदुत्व का मामला है, उसी पर वो सपोर्ट कर रहे हैं, चिट्ठी लिख रहे हैं, तो स्वभाव तो है ही है, कुछ ना कुछ बातें दोनों तरफ से आ रही हैं।
तो आप क्या महसूस करते हो कि गठबंधन का दायरा कौन पार्टी ज़्यादा बढ़ा रही है? बीजेपी का अपना गठबंधन को बढ़ा रही है या समाजवादी पार्टी कुछ नए पार्टनर्स लाने में कामयाब होगी?
देखिए, चुनाव अभी तक UTTAR PRADESH में दो पार्टियों में सीधा है, भाजपा और सपा में। अखिलेश यादव और मोदी और योगी, ये चुनाव होगा लोकसभा का भी ऐसा दिखता है, अगर कोई गठबंधन नहीं आता तो। क्योंकि बसपा के पास पिछली बार गठबंधन से दस सीटें थी, कांग्रेस के पास एक है। अब ये सब कितना लड़ जाएंगे, बढ़ जाएंगे, ये आगे तय होगा। लेकिन आप ये देखिए कि राजभर के भी कुछ अरमान हैं कि भाई एक बार मंत्री बने, दोबारा बन जाए, क्या समस्या है। बेटा भी है, एमएलसी बन जाए। आज संजय निषाद का परिवार कितना फल फूल रहा है राजनीति में, और छोटी सी पार्टी थी लेकिन बीजेपी ने उनको हाथ लगाया, कहाँ पहुंच गए। आज खुद मंत्री हैं, बेटा सांसद है, एक एमएलसी है, एमएलए है, कितना सब चाहिए, सब चीजें सम्मान मिल रहा है। आप अनुप्रिया पटेल की पार्टी को देख लीजिए, उनकी केंद्र में मंत्री हैं, पति उनके यूपी में मंत्री हैं, तमाम विधायक उनके जीतते हैं। तो बीजेपी का तो अपर हैंड है ही है। बीजेपी केंद्र में, यूपी में दोनों जगह है, उसके पास वोट शेयर ज्यादा है, उनके साथ लोग जाना चाह रहे हैं। अखिलेश यादव विपक्ष में है, इसलिए उनसे गठबंधन इन्होंने भाई उम्मीद की थी कि 2022 में अगर सरकार आ जाएगी तो हमारा परिवार भी तरक्की कर जाएगा और कुछ पद बड़े मिल जाएंगे। नहीं आई सरकार तो अब वो अपना अलग हो गए। तो ये जो चार साल का समय है, ये कितने दिन मन ममोस के वो बैठे रहेंगे राजभर जी।
अगर UTTAR PRADESH की राजनीति में इस समय सबसे चर्चित आदमी कोई है तो पिलकवा गमछा पहनने वाले ओम प्रकाश राजभर हैं।
हम्म।
उनकी सियासत खूब बदलती है। 2017 में मंत्री बने, फिर 22 में सपा में गए, अब फिर आने की उम्मीद है 2024 के लोकसभा।
अच्छा, बीजेपी 80 में 80 का टारगेट फिक्स की हुई है, लेकिन अगर पिछले असेंबली इलेक्शंस को देखें तो क्या इस टारगेट को अचीव करने की स्थिति में होगी बीजेपी? ये तो बहुत बड़ा टारगेट सेट किया इन्होंने।
देखिए, लक्ष्य तो बड़ा है, लेकिन इतना जरूर है कि ना पहुंचे तो उसके आसपास तो पहुंचेंगे।
हम्म।
अच्छा, राजभर के पास अपना वोट तो है ही है, विधायक उन्होंने अपने जिता लिए, पिछली बार चार जीते, अब की बार उन्होंने सात कर लिया। अब उनका वोट बैंक तो बीजेपी को अगर जुड़ेगा तो भाई बीजेपी दो लोकसभा चुनाव जीत चुकी, तीसरे में भी कोई कसर थोड़ी छोड़ेगी जीतने के लिए।
हम्म।
तो उनके लिए तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि अगर राजभर उनके साथ आ जाएं। राजभर ने बहुत प्रयोग किए, ओवैसी को लिए, शिवपाल जी को भी साथ लिया उन्होंने, फिर वो गठबंधन नहीं बन पाया, फिर वो मायावती की भी तारीफ कर चुके। तो कई जगह संभावना तो वो टटोलते ही रहते हैं।
तो आप ये मानते हैं कि जो अलायंस की पॉलिटिक्स है ये 2024 में दोनों दलों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होने वाली है?
बिल्कुल महत्वपूर्ण है और बीजेपी के लिए बहुत है। बीजेपी ताकतवर पार्टी है और वो उनके पास नेताओं की भरमार है, वो अपने लोगों को लगाएंगे और इसको किसी तरह से राजभर को वो अपने पाले में लाएंगे। देखिए, वो एक एक सीट का महत्व रखता है उनके लिए। वो हो सकता है कि राजभर के परिवार से भी एक आध सीट दे दें वो लोकसभा का, इसमें कौन सी बड़ी बात है।
हम्म।
हमारा देश तो हमेशा से जात पात और इन्हीं सब चीज़ों पे राजनीति लड़ता रहा है। 140 करोड़ का देश है, भैंस तबेला किसान मट्टी खाद गोबर कहीं इसकी बात होती है, बात जातीय समीकरण की होती है हर जगह, और अंधविश्वास तमाम सारी चीज़ें हावी ही हैं।
जी जी।
अच्छा, राजभर जी भी बड़ी पार्टी बनने की बहुत कोशिश किए, रामपुर में लोकसभा के चुनाव भी लड़े थे, कोई कह रहा था कि कुल उनको दो सौ वोट मिला वहाँ, लेकिन पूर्वांचल में उनका अच्छा हिसाब किताब। समाजवादी पार्टी अभी संगठन बना रही है, चुनाव अभियान समिति है बीजेपी के पास, इतने नेताओं की फौज है देश भर से। सपा को उस तरह की कोई रणनीति बनानी पड़ेगी कि वो कुछ अलायंस जोड़े या जो हैं जो नाराज हैं उनको मनाए, उनसे बात करे।
जी।
बहुत सारी चीज़ों में अंतर है दोनों पार्टियों में और वो कहीं ना कहीं दिखता है। तो हम एक राजभर को खाली इसलिए आरोपित नहीं कर सकते कि हर साल पार्टी बदलते हैं।
अलायंस बदलते हैं, पार्टी तो उनकी यही है, अलायंस बदल लेते हैं।
भाई अपना परिवार, हाँ मैं वही मतलब उनका गठबंधन बदलता है, उनको अपना परिवार भी चलाना है, उनको अपने पार्टी भी चलानी है, तो वो अपना बदलते रहे, उसमें कोई बुराई नहीं है।
जी जी वीरेंद्र जी, नहीं नहीं ठीक बात है, कोई बुराई वाली बात नहीं, हम लोग बुराई क्यों करेंगे, पॉलिटिकल स्टैंड है, कोई कैसा भी ले।
सियासत में बस ये बात बड़ी अजीब लगती है कि राजभर जी को प्रमोशन में आरक्षण अब याद आता है, तब जब उन्होंने विधानसभा का चुनाव लड़ा तब याद उनको नहीं आया। तो वक्त के हिसाब से लोग अपनी आलोचना सेट कर लेते हैं कि कहाँ किस बिंदु पर आलोचना करना है।
जी वीरेंद्र जी, जी।
तो एक साहित्यकार ने लिखा है, सुनिएगा, कि मुद्दतों से उन्हीं मुद्दों से घिरे हैं हम, आज़ादी के बाद देखो कितना गिरे हैं हम। और राजनीति तो अब एक धंधा हो गया है, आंख वाला भी यहाँ अंधा हो गया है। जो कल था वही आज है, वही कल भी रहेगा। दल बल छल और दलदल भी रहेगा। हाथ कमल झाड़ू बस निशान अलग है, नेताओं की इस देश में कहाँ कोई पहचान अलग है।
बहुत शुक्रिया आपका वीरेंद्र जी, बहुत बहुत धन्यवाद हमारे साथ जुड़ने के लिए।